आलू का बहुत ही मज़ेदार चटपटा टेस्टी सा नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू, जिनको कि बहुत सॉफ्ट बॉईल किया है। तो ये नाश्ता इतना टेस्टी है और इतनी जल्दी बन जाता है। घर के मौजूद घर में जो सामान है उसी से सारी चीज़ें मिलाकर ये बन जाएगा, कुछ आपको एक्स्ट्रा नहीं ख़रीदना। और इस नाश्ते को बनाने के बाद जब लोग खाएंगे ना तो आपके फ़ैन हो जाएंगे, इतना बढ़िया और इतना टेस्टी नाश्ता है ये, और चटपटा सा है और बहुत बढ़िया है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर देना और Samad's Kitchen को सब्सक्राइब और फॉलो भी कर लेना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको शेयर करना। तो देखिए आलू छिल गए हैं। अब मैं क्या करूँगी, एक बॉल में डाल देती हूँ इसको और हम इनको कर लेंगे मैश। तो किसी मैशर की मदद से या फिर फोक की मदद से या जैसे चाहें आप इसको मैश कर लें और बिल्कुल भी इसमें गुलठियाँ नहीं रहना चाहिए और बिल्कुल हमें एक सा कर लेना है। तो अच्छी तरह मैश करेंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आलू हम अच्छे सॉफ्ट बॉईल करें और अगर आलू टाइट रह जाते हैं तो फिर आप कद्दूकश कर लें। और यहाँ पर है, यहाँ पर मेरे पास कटी हुई प्याज है छोटी और थोड़ा सा शिमला मिर्च है बारीक कटा हुआ बिल्कुल, और धनिया है थोड़ी सी बारीक कटी हुई। सब चीज़ों को बारीक काटेंगे। और ये है हमारे पास एक चिली फ्लेक्स एक छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच है काली मिर्च। और अब डालेंगे इसको चटपटा बनाने के लिए तीन चौथाई चम्मच गरम मसाला। तो ये जितने भी मिर्च हैं आप अपने हिसाब से डाल लें। और ये डाला नमक तेज़ और कम करने के लिए। और यहाँ पर है हमारे पास ऑयल। इन सब चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले आलू सब बढ़िया तरह से मिल जाए। तो देखिए आलू की फिलिंग कितनी बढ़िया तैयार हुई है। यही एक बहुत टेस्टी अपने आप में हो गया है, बहुत चटपटा सा। और डाल देते हैं थोड़ी सी हल्दी जो मैं डालना भूल गई थी, तो हल्दी डाल देते हैं। और अब इसमें पड़ेगा मैदा। तो ये मैंने मैदा लिया हुआ है, इसको थोड़ा-थोड़ा मैदा डाल करके हम इसको बांध गूंधेंगे। तो ये जो इसका डो लगाना है हमको वो बिल्कुल अच्छी तरह से इसको मैश करना है। और दूसरा ये कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, तो जितने आलू का मॉइस्चर है उसी के साथ डो लग जाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा आटा डाल के गूंधेंगे और चेक करते जाएंगे कंसिस्टेंसी ऐसा हो बाइंडिंग आ जाए इसमें। तो इस पूरी प्रोसेस में मुझे करीब डेढ़ सौ ग्राम के करीब मैदा लगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आलू के साइज़ में आपने कितने बड़े आलू लिए हैं या कितने लिए हैं, उस हिसाब से मैदा लगेगा। तो बिल्कुल आटे जैसी कंसिस्टेंसी आ जानी चाहिए, जैसे हमारे रोटी और पराठे का आटा गूंदते हैं उस तरह से बना लेना है हमको। पानी एक बूंद भी नहीं पड़ेगा, इसी में ये सारी चीज़ें बिल्कुल आटा गूंद जाएगा मैदा। तो ये देखिए बिल्कुल चिकना हो गया है, बढ़िया सा डो तैयार हो गया है हमारा। और अब मैं क्या करूँगी, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है तरह से। और अब इसको अच्छी तरह से चिकना कर लेंगे और देखेंगे कि बिल्कुल क्रैक्स ना रहें।
और इसको अब हम बेल लेंगे। तो थोड़ा सा सूखा मैदा या आटा कुछ भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मैदा डाल रही हूँ ताकि ये आसानी से बेल जाए। और इसको हमें बहुत पतला नहीं बेलना है, बेल करके बड़ा कर लेंगे। और साइड में जैसे ये सब्जियाँ हमने डाली थी, जैसे कि शिमला मिर्च और प्याज डाला था, वो साइड में आ जाता तो वहाँ से फटने लगता है। इसको उठा के बीच में रख दें और साइड एजेस को बराबर कर दें इस तरह से। ये इसलिए है क्योंकि हमने कटे हुए वेजिटेबल्स डाले हैं। और अब इसको अलग कर लेंगे। अब दूसरे वाले पेड़े से भी हम इसी तरह से देख लीजिए, मोटाई देख लीजिए, इतना मोटा रखना है। और इसको भी बेल के बड़ा कर लेते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनेगा। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को आप एडजस्ट कर सकते हैं बच बच्चों के हिसाब से, क्योंकि वो थोड़ा स्पाइसी कम खाते हैं, पर उनको भी बहुत पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत अच्छा। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको पसंद आएगा ये। और झटपट बन जाता है, कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। और घर में सारी चीज़ें हमारे मौजूद होती हैं, ये सब बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट पड़े हैं। तो बस दूसरी भी हमारी रोटी तैयार हो गई एक तरह से। और इसको भी देखिए बिल्कुल इक्वल साइज़ की रखेंगे दोनों को। और अब एक रोटी को मैं हटा लेती हूँ और यहाँ पे हैं चीज़ क्यूब्स, तो इनको इस तरह से कट करके ऐसे रख देंगे इस पे। और बहुत ही चीज़ी, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी नाश्ता है ये आलू का। परफेक्ट है इवनिंग स्नैक के लिए। ऊपर ऊपर से दूसरी रोटी रख करके अब हम एजेस को यानी कि किनारों को अच्छी तरह से सील कर देंगे हल्के हाथों से दबा करके। अब ये सील हो गया बढ़िया तरीके से। अब हम इसको कट करेंगे पीसेस में। तो लग रहा है ना, देखिए जैसे बिल्कुल पिज़्ज़ा वाला लुक आ गया है इसका। और आलू है तो हमें समोसे का भी टेस्ट देगा और चीज़ है, बढ़िया चीज़ी पिज़्ज़ा वाला टेस्ट। बहुत ही यमी नाश्ता है ये, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब क्या करेंगे, किनारों को भी हम सील कर देंगे क्योंकि काटने पे थोड़े से खुले हैं तो उनको हल्का सा दबाएंगे। और ये देखिए इस तरह से सारे पीसेस को हमें सिक्योर करना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा खुला है ना, तो खुला रखेंगे तो फिर ये बिखर जाएगा, फट जाएगा, इसलिए हमें इसको सिक्योर करना ज़रूरी है। तो ये एजेस को भी बराबर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से साइड्स को, ये तो बढ़िया पिज़्ज़ा स्लाइसेस लग रहे हैं ना। और बस चलिए अब आ गया है टाइम इनको फ्राई करने का। तो यहाँ पे मैंने पैन चढ़ा दिया है और इसको तेल डाल करके इसको हाई फ्लेम पे तेल को गरम कर लेंगे।
तो तेल जैसे ही गर्म होता है, ये देखिए तेल गरम हो चुका है। अब मैं इस पर डाल देती हूँ और इस बीच मैंने आँच को धीमा कर दिया है क्योंकि इसको हाई फ्लेम पे हमें नहीं तलना है, क्योंकि एकदम से हाई फ्लेम में अगर आप तल देंगे तो अंदर से ये क्रिस्पी नहीं हो पाएंगे और ऊपर से डार्क ब्राउन हो जाएंगे, तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो जितने आ रहे हैं उतने रख दें और इस तरह से फैला हुआ पैन लें, मतलब कढ़ाई में कोशिश करें ना तलें, अगर है तो फिर एक एक करके तलें और बड़ी कढ़ाई लें। तो इस तरह से देखिए ज़्यादा बड़ी सरफेस होगी तो आसानी से ये तल जाएंगे। तो चार से पाँच मिनट का टाइम आपको लगेगा इसको फ्राई होने में और अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रिस्पी होने तक इसको तलेंगे। ज़रूरत पड़े तो दोबारा से भी पलट करके आप इनको फ्राई कर सकते हैं दोनों साइड से। ये देखिए हल्का सा मैं इधर से और फ्राई कर देती हूँ, एक बार पलट देती हूँ तो अच्छा क्रिस्पी गोल्डन फ्राई हो जाए। कितना बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल यमी, सो टेम्पटिंग। बस तो ये हो गए हैं। अब मैं इनको निकाल लेती हूँ और बाकी बचे हुए दोनों भी तल लेती हूँ। देखिए कितने यमी लग रहे हैं, लग रहे हैं ना टेस्टी। तो बनाइएगा ज़रूर और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करिए, it's very important है। तो अब जो दोनों बचे हैं इनको भी हम आ, डाल देते हैं और फ्राई कर लेते हैं इसी सेम प्रोसेस से। आँच को धीमी से मीडियम रखेंगे। अगर बहुत ज़्यादा तेल ठंडा हो गया है तो फिर थोड़ा सा गर्म कर लें और उसके बाद फिर आँच को एडजस्ट कर लें। एकदम तेज़ आंच में बिल्कुल नहीं तलना, क्रिस्पी होंगे तभी बढ़िया लगेंगे। ये देखिए ये हमारा नाश्ता तैयार है। तो बस गार्निशिंग कर देती हूँ, एक एक धनिया पत्ता रख दिया है और इसको सर्व किया है सॉस और हरी चटनी के साथ। और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये हमारा यमी शाम का नाश्ता आलू का। बस इसको मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए चीज़ अंदर बिल्कुल मेल्ट हो गया है, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और चलिए आप इसको ट्राई करते हैं, बहुत ही डिलीशियस बना है। और I hope कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। Thank you.